नमस्कार आप देखने हैं प्रदेश हल्चल में हूँ आपके साथ महेश्चे आज बात करते हैं नीमत जिले के मनासा विदान सबा की तो इंदीनों मनासा विदान सबा में बाजप्पा पृतियाशी मादव मारू का दुआदार जन संपर्क देखने को मिल रहा है जहां बाजप्पा पृतियाशी मादव मारू कांग्रेस पृतियाशी पर बारी पढ़ रहे है वही जन संपर्क के दोरान गाओं में जनता का अपारसने और आशिरवाद मिल रहा है आज भी मनासा विदान सबा के बाजप्पा उमिद्वार मादव मारू अपने काफिले के साथ मनासा विदान सबा के कंजारा जोपडिया चोकलियां सहीत कई गाओं में पहुँचे जहां बाजप्पा, उमिद्वार, मादम मारू का जनता ने पुश्पहार वसापा बान कर बव्य स्वागत किया नमस्कार आप देख रहे हैं प्रदेश हल्चल में हूँ आपके साथ महेच जिन आज हम पहुँचे हैं मनासा विदान सभा की कंजारा ग्राम में यहां देख रहे हैं कि किस तरीके से बाजपा के कदावर नेता केलाश विजेवर्गी को सुनने के लिए बड़ी संख्या में लोगों का जमावडा लगा था किराश विजेवर्गी को बाजपा बाशन सुनने के बाद कहिन की कारिकरता हूं में एक जोश आया हैं यहां पर हम कंजारा का माहौल जाने हैं इस बार जो मादव मारू के नाम पर बाजपा पार्टी ने जो मोहर लगाई हैं उसको लेकर इस प्रकार का माहौल है और लोग 55 साल के कांग्रेस के कारिकाल से खूश है या 15 साल के बाजपा के कारिकाल से खूश है कितने साल से आप यहार है रहे हैं मैं लगबक मेरा जन्म कंजारा में हुआ हूं और कंजाडा का रेना वाला हूँ मेरा नाम कनेया लाल सोलंगी है और जब से मध्यप्रदेश में भारती यंदा पाल्टी की सरकार बनी है इस भारती यंदा पाल्टी की सरकार के हमारे मुख्या प्रदेश के शिवराफी चोहान के नित्रोत में जन्म से लेकर मरण तक की के लिए व्यापारी के लिए मजदूर के लिए चात्र चात्राओं को लिए हर तरह की योजना किर्यानवन करके उन्हों ने जमिन इस्तर तक लाए हैं एसे हमारे प्रदेश के मुख्या और आधन ने शिव्राफ्री चोहान ने एसी कई योजना चला रखी अगर मैं सभी सब्सक्राइब करती कुछ नहीं इस बार फिर को पत्र दे रही है वह सारी गोष्णाय कर रहे है क्या लगता है वो साकार हो पाएगी यह साकार नहीं हो पाएगी जैसे कि अपने अपने देखते हैं कि कॉंग्रेस के शाषन में जो गोष्णाय करती थी उन पर अमल नहीं करती थी और लोगों को परशानी का सामना करना पड़ता था जैसे कि यह मानल के चलो के रोड रोड के मामले में देख लो किते खड़ों वाली सड़क थी और भारती जंता पार्टी की सरकार आने के बाद मत्या प्रदेश में स्विक्ता में क्या चाहते हैं बिल्कुल इस्तानी उम्मिदवार जो है बहुत कारकर होगा और काफी समय से मांग चल रही थी और मन्सों से आखरके और चले गए वापस लेकिन विकास बराबर नहीं हो पया है हम यह आशा करते हैं कि मादमारों के जमाने में अच्छा विक आदू मारू भाली मतों से विजय होगा यह कारीकरता है उमन्ग है अब जनता क्या चाहती है करते हैं अच्छा काम होगा या इन-15 सालों में काम होगा जो भी सरकार आए उसको करना ए जो भी सरकारा है आप पुराने आदमी है 15 साल में जो सरकार ने किया है वो 55 साल की सरकार कर पाई काई इस नहीं कर पाई सब्सक्राइब कर लाब कर दी कॉंग्रेस के साशन में क्या हालाते हैं पर सेट मिलता था या देना पड़ता था यह था आपने देखा कुल मिला के सारी योजनाओं को लेकर लोगों का कहना है कि 55 साल कोंग्रेस ने शार्शन करा और 15 साल सबसे बड़ा मुद्दा इस्तानी इनको विदायक चाहिए तो यह इनके लिए खड़ा हो जाए इस्तानी मुद्दे पर काफी महोल देखा जा रहा है और पूरी तरीके से कई अधेर शल्चन मैं हूं महिज जेए